प्यारे बच्चों नमस्कार। आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। आज हम करने जा रहे हैं प्रश्नावली पाँच दशमलव तीन का चौथा सवाल। तो चौथा सवाल आपके सामने 636 योग प्राप्त करने के लिए एपी पर नौ सत्रह पच्चीस के कितने पद लेने चाहिए, यानी हमें क्या ज्ञात करना है, पद ज्ञात करने हैं। तो इसको हल करने के लिए क्या करेंगे हम, हमारे पास देखो प्रथम पद क्या है इसका, प्रथम पद ए है वो दिया हुआ है हमें कितना, नौ, और सारा अंतर कितना है ज्ञात करेंगे। सारा अंतर डी जो है वो होता है दूसरे पद में से पहला पद घटाते हैं तो सत्रह में से नौ गया, हमारे पास यहाँ पर कितना बच जाएगा, सत्रह में से नौ गया आठ, तो सारा अंतर कितना आ गया, आठ आ गया। अब हमें क्या ज्ञात करना है, छह सौ छत्तीस योग प्राप्त करना है। तो योग, पदों का योग, पदों का योग हमारे पास दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, एस एन ये दिया हुआ है छह सौ छत्तीस, ये प्राप्त करना है हमें। और हमें क्या निकालना है, पदों की संख्या निकालनी है, पदों की संख्या एन निकालना है, ठीक है। तो हम इसमें फॉर्मूला काम में लेंगे सभी पदों के योग वाला, सभी पदों के योग का फॉर्मूला होता है एस एन बराबर एन बटा दो बड़ी ब्रैकेट शुरू टू ए प्लस में N minus one into D और बड़ी ब्रैकेट बंद। ये फॉर्मूला हम यहाँ पर काम में लेंगे। तो अब देखो आप, मैं इसको इधर ले लेता हूँ, इसको इधर ले लेता हूँ, तो एन बटा दो, तो एन का तो मान हमें निकालना ही है, एन बटा दो रखेंगे, बड़ी ब्रैकेट दो गुणा में ए का मान अभी हमने लिखा है, कितना लिखा है, नौ, प्लस में एन माइनस वन, एन निकालना है तो एन का एन रख, डी है अभी निकाला है कितना है आठ, और ये एस एन इधर रखूंगा तो मैं यहाँ मान भर लेता हूँ कितना है छः सौ छत्तीस, ठीक है। अब देखेंगे ये एन बटा दो है, इसका दो मैं इधर ले जाता हूँ, तो इसका दो मैं इधर ले जाऊँ यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा ये, इसको क्योंकि ये इस पूरी ब्रैकेट के साथ गुणा में है और ये दो इधर जाएगा तो इसको क्या कर देगा, <clears throat> नीचे है तो ऊपर जाएगा, यानी गुणा होगा, क्योंकि इस तरफ ये भाग में है। तो मैं इसको ऐसे लिखूं एन, ये ब्रैकेट के अंदर वाला क्या हो गया, नौ दूनी अठारह, और प्लस में ये हो गया आठ से इसके गुणा कर देंगे आठ एन, आठ एकम आठ। और चलो एन बटा दो में यही रख, रख रखे रखता हूँ एक बार। देखो इसमें से क्या नौ दुनी अठारह, आठ किससे गुणा कर लिया, आठ एकम आठ एन और आठ एकम आठ बराबर इधर कितना है, छह सौ छत्तीस है, छह सौ छत्तीस है। अब हम इन इस एन बटा दो की इन सब के साथ गुणा करेंगे, अठारह के साथ गुणा करेंगे। देखो मैं यहाँ करके दिखा रहा हूँ, एन बटा दो गुणा अठारह, तो दो नहीं में अठारह कितना आ गया, नौ एन आ गया। प्लस के आठ एन के साथ एन बटा दो की गुणा करेंगे तो दो चौके आठ, चार और एन एन की दो गुणा चार एन की दो, कितना आ गया, चार एन की दो। अब माइनस आठ से गुणा करेंगे, माइनस आठ से एन बटा दो की गुणा करेंगे, दो चौके आठ, तो माइनस का माइनस का कितना आ गया, चार एन बराबर इतना, इधर कितना है, छह सौ छत्तीस। अब देखो ये चार एन की दो तो रहेगा ही रहेगा, और नौ एन में से चार एन गए, प्लस के कितने हो गए, पाँच एन, और ये इधर लाएंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस का छह सौ छत्तीस बराबर जीरो। तो ये इतना हमारा रफ काम था, ठीक है। इसको मैंने यहाँ रफ कार्य लिख दिया है, ठीक है। अब क्या करते हैं हम, अब इसके करते हैं गुणनखंड। क्या करेंगे, गुणनखंड। 636 और चार की गुणा करेंगे, 636 की चार से गुणा करेंगे, ये रफ काम कर रहा हूँ इधर, तो क्या हो जाएगा, देखो चार छः चौबीस, दो असल, चार तीन बारह और दो चौदह, एक सल, चार छः के चौबीस और एक पच्चीस, माइनस पच्चीस सौ चौवालीस, माइनस का पच्चीस सौ चौवालीस, बीच वाले के ऐसे दो टुकड़े करने हैं हमें भी, बच, गुणा तो आनी चाहिए माइनस की पच्चीस सौ चौवालीस और बचना चाहिए पाँच एन। तो हम इसके दो टुकड़े ऐसे करें, फोर एन की दो, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ तिरपन एन और माइनस में अड़तालीस एन, और प्लस के तिरपन की और माइनस के अड़तालीस की गुणा पच्चीस सौ चौवालीस आती है, ठीक है। तो इसका मतलब हमारे जो टुकड़े हैं वो सही हैं। तो आगे क्या है, छः सौ छत्तीस और बराबर क्या है, जीरो। इन दोनों में से कॉमन निकालेंगे और इन दोनों में से कॉमन हम यहाँ पर निकालेंगे। तो इन दोनों में से हमारे पास यहाँ पर कॉमन आ गया एन, एन कॉमन आ गया तो क्या बच गया, चार एन और प्लस में तिरपन बच गया। अब यहाँ हम कॉमन निकालेंगे बारह और बारह चौके अड़तालीस, ये चार एन हो गया, बारह से इसको भाग देंगे, बारह पंजे साठ और छत्तीस बारह तीन छत्तीस। तो ये देखो माइनस का निकाला तो इसको क्या कर देगा प्लस, बराबर क्या है जीरो। अब इन दोनों में कॉमन क्या गया, चार एन प्लस तिरपन, और यहाँ क्या बच गया एन और माइनस इधर क्या बच गया बारह ये वाला। तो अब इन दोनों के बराबर क्या लिखेंगे, ज़ीरो लिखेंगे। चार एन प्लस तिरपन बराबर ज़ीरो और एन माइनस बारह बराबर ज़ीरो। तो यहाँ पे देखो चार एन बराबर इधर जाएगा माइनस का तिरपन, एन बराबर क्या हो जाएगा माइनस तिरपन बटा चार। इसमें देखो ये इधर जाएगा क्या हो गया प्लस का बारह, तो ये माइनस वाला तो संभव नहीं हो सकता। तो एन का मान कितना आ गया यहाँ पर हमारे पास बारह आ गया। हमें पदों का, पदों की जो संख्या है वो निकालनी थी, कितनी आ गई यहाँ पर बारह आ गई। तो अब देखेंगे हम इसका आगे का पांचवा भाग, पांचवा सवाल। पांचवें में देखो किसी एपी का प्रथम पद पांच, अंतिम पद पैंतालीस और योग चार सौ है, तो पदों की संख्या और सार्वंतर ज्ञात कीजिए। तो हल करने के लिए क्या लिखेंगे यहाँ पर, प्रथम पद, प्रथम पद ए हमारे पास दिया हुआ है कितना पांच, और अंतिम पद, अंतिम पद ए भी बोल देते हैं इसको, ए एन भी बोल सकते हैं या एल भी लिख सकते हैं। तो कितना दिया हुआ है हमारे पास पैंतालीस, कितना दिया हुआ है पैंतालीस, और योग सभी पदों का योग, सभी पदों का योग जो है जिसको एस एन हम लिखते हैं कितना दिया हुआ है चार सौ। तो हमें पदों की संख्या ज्ञात करनी है। क्या ज्ञात करनी है, पदों की संख्या यानी एन ज्ञात करना है, और सारव अंतर, सारव अंतर डी ज्ञात करना है। तो इसको आगे हल करने के लिए हम इसको हम एस एन वाले फॉर्मूले से हल करेंगे। हम जानते हैं, ये लिख सकते हैं एस एन बराबर क्या होता है एन बटा दो और ब्रैकेट ए प्लस एल होता है, क्योंकि अंतिम पद हमारे पास दिया हुआ है, बड़ी ब्रैकेट यहाँ पर बंद। एस एन का मान आपके पास है कितना चार सौ, एन निकालना है तो एन बटा दो रहने दो, ए आपके पास है पाँच और प्लस में एल भी आपके पास है कितना फोर्टी फाइव। अब देखो चार सौ एन बटा दो रहने दो, ये हो गया पाँच और पैंतालीस गुणा में क्या हो गया पचास, पचास से इसको भाग दिया कितने पर पच्चीस, तो चार सौ बराबर क्या हो गया पच्चीस एन, एन एन इधर रखो पच्चीस इधर ले आओ तो क्या हो जाएगा, इधर आएगा तो चार सौ बटे में पच्चीस और इधर एन।
तो इससे अगर हम भाग करें इसको तो ये जाएगा पच्चीस एकम पच्चीस और बच गए पंद्रह और डेढ़ सौ गए पच्चीस का डेढ़ सौ तो पच्चीस से सोलह पर भाग गया। एन का मान कितना आ गया यहाँ पर? सोलह आ गया। एन हमारे पास आ गया सोलह। तो अब क्या है, हमें निकालना है सारव अंतर। क्या निकालना है? सारव अंतर निकालना है। तो अंतिम पद अंतिम पद ए एन बराबर A plus N minus one into D होता है। अंतिम पद ए एन हमारे पास है कितना? पैंतालीस बराबर ए हमारे पास पाँच है, प्लस में एन हमारे पास सोलह है, माइनस में एक, क्योंकि अभी एन तो निकाला है, डी निकालना है, तो पाँच इधर ले जाओ, पैंतालीस माइनस पाँच, ये क्या हो जाएगा? सोलह में से एक गया पंद्रह डी, कितना हो गया? पंद्रह डी। यहाँ चालीस इधर, इधर कितना है? पंद्रह डी, और पंद्रह इधर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा? डी बराबर चालीस बटे पंद्रह। तो इसको अगर काटेंगे पाँच तीन पंद्रह, पाँच आठ चालीस, तो डी का मान आ गया आठ बटे तीन। तो हमें क्या ज्ञात करना था? डी ज्ञात करना था, एन ज्ञात करना था। तो हमारे पास आंसर क्या आ गए? पद तो आ गए सोलह और सारा अंतर कितना आ गया हमारे पास? आठ बटे तीन। अब देखेंगे हम इसका आगे छठा सवाल। किसी एपी के प्रथम और अंतिम पद क्रमशः सत्रह और तीन सौ पचास हैं। यदि सारा अंतर नौ है तो इसके कितने पद और इसका मान योग क्या है? तो हल करने के लिए हमें क्या करेंगे, क्या प्रथम और अंतिम पद, प्रथम पद दिया हुआ है, प्रथम पद ए दिया हुआ है हमारे पास कितना? सत्रह। अंतिम पद, अंतिम पद जिसको हम ए एन लिख सकते हैं या एल लिख सकते हैं, कितना दिया हुआ है? तीन सौ पचास, ठीक है। और सारव अंतर, सारव अंतर हमें दिया हुआ है डी कितना? नौ। तो कितने पद हैं यानी एन ज्ञात करना है और इनका योग कितना है यानी एस एन ज्ञात करना है हमें। तो पहले क्या है, अंतिम पद वाले फॉर्मूले से क्या ज्ञात करेंगे हम? अंतिम पद वाले फॉर्मूले से एन ज्ञात करेंगे। तो क्या लिखेंगे? एल बराबर, ये लिख देते हैं अंतिम पद एल बराबर ए प्लस में N minus one into D होता है। तो ये हमें पता है कितना है, एल तीन सौ पचास बराबर ए हमें पता है कितना है सत्रह, प्लस में एन निकालना है ऐसे कैसे रखो, और डी हमें पता है कितना है नौ, सत्रह इधर ले जाओ, क्या हो जाएगा तीन सौ पचास माइनस सत्रह बराबर इधर क्या बच गया नौ एन माइनस वन इंटू नौ है यहाँ, ये बच गया। अब क्या करेंगे, इसमें से गए यहाँ पर तीन सौ तैंतीस बचे हैं, तीन सौ पचास में सत्रह गए कितने बच गए तीन सौ तैंतीस, तीन सौ तैतीस बच गए। और ये नौ जो है वो गुणा में है, दूसरी तरफ़ आएगा तो क्या आ जाएगा, बटे में आ जाएगा। इधर क्या है, एन माइनस वन है, इधर है एन माइनस वन। तो अगर इसको काटें हमारे पास, ये कट जाएगा नौ तीन सताइस और छः बच गए, यहाँ पर नौ सात तिरसठ, यानी नौ से भाग करेंगे, ये कितने पर भाग हो गया, सैंतीस पर भाग हो गया। तो हमारे पास एन माइनस वन बराबर कितना आ गया, सैंतीस। एक इधर ले जाएँगे तो एन बराबर सैंतीस प्लस एक कितना हो जाएगा, एन बराबर अड़तीस। तो एन तो हमने निकाल दिया, कितना आ गया, अड़तीस। अब निकालना है सभी पदों का योग, क्या निकालना है, एस एन। एस एन बराबर क्या होता है, एन बटा दो बड़ी ब्रैकेट ए प्लस एल। तो एन अभी निकाल लिया, कितना है, अड़तीस और बटे दो, ए हमें पता है सत्रह प्लस में एल हमें पता है कितना है, साढ़े तीन सौ, यही है। तो देखो इससे काटेंगे कितने पर कट गया, उन्नीस आ गया, और ब्रैकेट के अंदर इन दोनों का जोड़ कर देंगे कितना आ जाएगा, तीन सौ सड़सठ। जब हम गुणा कर देंगे इनकी तो गुणा हमारे पास इनके करने पर आ जाएगी छः हजार नौ सौ तिहत्तर, छः हजार नौ सौ तिहत्तर। तो ये आ गया सभी पदों का जोड़। तो ये था इसका छठा सवाल। अब देखते हैं हम इसका सातवां सवाल। सातवें सवाल में देखो, उस एपी के प्रथम बाईस पदों का योग ज्ञात कीजिए जिसमें डी बराबर सात और बाईसवां पद बराबर एक सौ उनचास दिया हुआ है। तो हल करने के लिए क्या लिखेंगे, सारो अंतर, सारो अंतर डी हमारे पास सात है और बाईसवां पद, बाईसवां पद यानी ए बाईस कितना है हमारे पास, एक सौ उनचास, एक सौ उनचास। पदों की संख्या, पदों की संख्या कितनी हो जाएगी, बाईसवां पद अंतिम पद दिया हुआ है तो एन बराबर कितने हैं, बाईस। तो हमें ज्ञात करना है योग बाईस पदों का, एस बाईस पदों का योग ज्ञात करना है। तो हम इसको हल करने के लिए ए एन बराबर क्या होता है, A plus N minus one into D होता है। तो ए एन हमें पता ही है, लास्ट पद कितना है, एक सौ उनचास बराबर ए निकालना है, पहले ए हमें निकालना पड़ेगा, प्लस में बाईस माइनस एक और इंटू डी दिया हुआ है कितना है, सात। तो यहाँ पर देखो क्या हो जाएगा, एक सौ उनचास बराबर ए प्लस में बाईस में से एक गया इक्कीस और इक्कीस के साथ से गुणा करेंगे सात एकम सात सात एक सौ सैंतालीस आ गया। कितना आ गया, एक सौ सैंतालीस। एक सौ सैंतालीस इधर जाके माइनस हो जाएगा तो ए बराबर कितना आ जाएगा, एक सौ उनचास माइनस में एक सौ सैंतालीस। तो ए का मान हमारे पास कितना आ गया, दो। ए हमारे पास आ गया दो। प्रथम पद कितना आ गया, प्रथम पद दो आ गया। तो अब हमें क्या निकालना है, एस एन।
एस एन बराबर एन बटा दो बराबर नहीं ब्रैकेट दो ए प्लस में N minus one into D और बड़ी ब्रैकेट बंद, ये होता है। तो अब इस फॉर्मूले के अंदर हम मान भर लें, एस बाईस पद है तो बाईस बटा दो ब्रैकेट दो गुणा ए का मान अभी निकाला है, दो प्लस में बाईस पद है तो बाईस माइनस एक और इंटू डी कितना है सात। अब इसको हल कर लेंगे, ये ग्यारह पर कट गया तो बाहर ग्यारह अंदर दो दूनी चार और बाईस में से एक गया, यहाँ पर कितना हो जाएगा इक्कीस, इक्कीस और सात की गुणा कितनी आ गई एक सौ सैंतालीस, एक सौ सैंतालीस आ जाएगी। अब यहाँ पर क्या है ग्यारह और ये हो जाएगा गुणा में इनकी जोड़ कर देंगे तो कितना हो जाएगा इनका जोड़ एक सौ इक्यावन, चार और एक सौ सैंतालीस का जोड़ कर दिया तो कितना गया एक सौ इक्यावन और एक सौ इक्यावन और अगर ग्यारह की अगर हम गुणा करें तो ये हो जाएगा सोलह सौ इकसठ। तो बाईस पदों का योग, बाईस पदों का योग एस एन कितना आ गया हमारे पास सोलह सौ इकसठ आ गया। तो हमें यही ज्ञात करना था, तो पहले ए ज्ञात करना पड़ा, ए ज्ञात करके हमने इस बाईस पदों का जोड़ ज्ञात कर दिया। अब देखते हैं हम इसका आठवां सवाल। तो आठवें में हमारे पास है उस एपी के प्रथम इक्यावन पदों का योग ज्ञात कीजिए जिसके दूसरे और तीसरे पद क्रम से चौदह और अठारह दिए हुए हमारे पास। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे हल करने के लिए, आपको पता है एन कितना दिया हुआ, इक्यावन पद दिए हुए, एन कितने हुए इक्यावन। दूसरा पद कितना दिया हुआ है चौदह और तीसरा पद कितना दिया हुआ है, तीसरा पद दिया हुआ है अठारह। तो जब हमें दूसरा और तीसरा पद दिया हुआ है तो डी तो अपने आप पता चल जाता है, तीसरे में से दूसरा घटा लेंगे, तीसरे में से दूसरा घट जाएगा हमारे पास यहाँ पर, या फिर अलग तरीके से कर सकते हैं हम। दूसरे पद, दूसरा पद क्या होता है, दूसरे पद को हम लिख सकते हैं ए प्लस डी बराबर क्या होता है चौदह, समीकरण नंबर एक। तीसरे पद को लिख सकते हैं ए प्लस दो डी बराबर कितना अठारह। ठीक है, तो यहां पर समीकरण नंबर एक में से दो घटाने पर, समीकरण एक में से दो घटाने पर ए प्लस डी बराबर चौदह और ए प्लस टू डी बराबर अठारह। तो ये माइनस का, ये माइनस का, ये माइनस, इससे ये कट जाएंगे। यहाँ पर डी माइनस का है दो, ये प्लस का है तो एक माइनस का डी बच गया और माइनस का क्या बच गए चार, तो माइनस से माइनस कैंसिल हो गया। डी का मान कितना आ गया आपके पास यहाँ पर चार। डी का मान समीकरण एक में रखने पर, एक में रखने पर, तो एक हमारे पास समीकरण ये है ए प्लस डी, तो डी का मान चार बराबर कितना चौदह, तो ए बराबर कितना हो जाएगा चौदह माइनस में चार, तो ए का मान हमारे पास आ गया यहाँ पर दस, तो प्रथम पद हमारे पास यहाँ आ गया दस। तो एपी के प्रथम इक्यावन पदों का योग ज्ञात करना है, हमें क्या ज्ञात करना है, प्रथम इक्यावन पदों का योग, पदों का योग, तो क्या लिखेंगे एस इक्यावन बराबर एन बटा दो होता है तो इक्यावन बटा दो लिखेंगे, और ब्रैकेट में दो ए होता है तो दो गुणा में ए का मान अभी निकाला है दस, प्लस में एन माइनस वन होता है तो इक्यावन माइनस में एक और ब्रैकेट में डी होता है तो डी का मान चार और ब्रैकेट बंद। तो एस इक्यावन बराबर इसको इक्यावन बटा दो का दो रहने दो, ब्रैकेट वालों को हल कर लो दस दूनी बीस और इक्यावन में से एक गया दो सौ, तो ये हो जाएगा दो सौ बीस, कितना हो जाएगा इक्यावन बटे दो गुणा दो सौ बीस, दो से इसको काट देंगे कितने पर कट गया एक सौ दस, एक सौ दस की जीरो की जीरो आ जाएगी ग्यारह और इक्यावन की अगर गुणा करेंगे तो पाँच सौ इकसठ आ जाएगी, तो पाँच हजार छह सौ दस हमारे पास क्या आ गया, इसके इक्यावन पदों का योग आ गया। तो हमें यही ज्ञात करना था। अब देखते हैं हम इसका नौवां सवाल। नौवें में देखो, यदि किसी एपी के प्रथम सात पदों का योग उनचास है और प्रथम सात पदों का सत्रह पदों का, प्रथम सात का इतना ही दिए, सत्रह पदों का योग कितना है दो सौ उनासी, तो प्रथम एन पदों का योग ज्ञात कीजिए। तो हल करने के लिए क्या कर देंगे यहाँ पर, प्रथम सात पदों का योग, सात पदों का योग लिखेंगे, कितना है एस सेवन बराबर कितना है फोर्टी नाइन उनचास, और सत्रह पदों का योग कितना है दो सौ नवासी। हमें क्या ज्ञात करना है, एन पदों का योग एस एन ज्ञात करना है। तो पहले हम क्या लिखेंगे, एस सात लिखेंगे, यहाँ पर एस सात या एस सत्रह में से कोई एक लिखेंगे। तो एस सात लिखता हूं मैं पहले, यहाँ पर इधर लिखता हूं एस सात, तो एन बटा दो होता है तो एन का एन रहेगा, और दो ए होता है तो दो ए का दो ए रहेगा, प्लस में हमारे पास एन का मान तो यहाँ देखो मैं सातवां पद ज्ञात कर रहा हूं तो सात हो जाएगा, क्या हो जाएगा सात माइनस एक इंटू क्या होता है डी, तो डी भी हमें नहीं पता, और ब्रैकेट में ये हो जाएगा। तो अभी हम क्या काम करेंगे, एस सेवन का मान भरेंगे, कितना है उनचास, और ये दो है वो इधर क्या आ जाएगा या फिर चलो रहने दो, यहाँ पर इसका मान तो उनचास है तो एन बटा दो से इसकी गुणा करेंगे। <clears throat> यहाँ पर हम किसकी गुणा करेंगे, दो ए की एन बटा इससे गुणा, यहाँ पर एन हमारे पास आ जाएगा, गुणा करने की जरूरत नहीं, कितना आ जाएगा सात बटा दो, क्योंकि एन तो दिया हुआ है सात पद है सात पद, तो ब्रैकेट में ये दो ए और प्लस में यहाँ पर सात में से गया छः डी हो जाएगा, कितना हो जाएगा छः डी। अब हम क्या करेंगे, इसको इधर ले आएंगे तो क्या हो जाएगा उनचास, जो नीचे है वो ऊपर और नीचे ऊपर वाला नीचे आ जाएगा, सातों सातों उनचास। तो इधर क्या बच गया हमारे पास दो ए प्लस छः डी, इधर बच गया सात दूनी चौदह, क्या बच गया सात दूनी चौदह। तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ दो ए प्लस छः डी बराबर चौदह, और इस सारे को दो से भाग भी करते हैं हम तो छोटी हो जाएगी और समीकरण दो एक दो से एक आठ भाग दिया तो दो ए बच गया, यहाँ पर दो तीन छः तीन डी बच गया, दो सात चौदह, समीकरण नंबर ये होगी एक। इसी प्रकार से हम लिखेंगे एस सत्रह, तो यहाँ पर क्या होगा सत्रह एन, सत्रह बटा दो हो जाएगा दो ए, तो दो ए का दो ए प्लस में एन माइनस वन, तो एन सत्रह माइनस एक इंटू डी और ब्रैकेट बंद। इसका मान हमें पता है कितना है दो सौ नवासी बराबर, ये जो सत्रह बटा दो इधर आ जाएगा तो आपको ऊपर है वो नीचे आएगा और जो नीचे है वो ऊपर जाएगा। इधर क्या बच गया देखो दो ए प्लस में सत्रह में से एक गया, कितना बच गया सोलह डी, तो यहाँ पर ये कट जाएगा सत्रह से सत्रह पर कट जाएगा, ये कितने पर कट जाएगा सत्रह पे, इधर इधर बच गया सत्रह दूनी चौंतीस, और इधर क्या है दो ए प्लस सोलह डी, ये चौंतीस जो है वो इसी के बराबर रहेगा। इसको ऐसे दो से सबको भाग कर दें हम तो ये क्या जाएगा, दो से इसको भाग करेंगे ए, इसको भाग करेंगे दो आठ सोलह डी, दो आठ सोलह डी बराबर इस चौंतीस को भाग करेंगे सत्रह, कितना आ जाएगा सत्रह, और समीकरण नंबर क्या होगी दो। अब हम इसको विलोपन विधि से हल करेंगे। किस विधि से, समीकरण एक में से एक में से दो घटाने पर, तो ए हमारे पास क्या ए प्लस तीन डी बराबर सात, दो हमारे पास ए प्लस सोलह डी बराबर सत्रह, तो ये माइनस का ये माइनस का माइनस का ये इससे कट जाएंगे, माइनस के ज़्यादा है डी तो माइनस के बचेंगे कितने ज़्यादा है तेरह डी बच गए। इधर भी देखो आप हमारे पास क्या बचेगा, इसको सॉरी हमने दो से भाग दिया था ना, ये ए कर दिया था, ये दो आठ है सोलह आठ नहीं करा था, क्या नहीं करा था आठ, तो ये यहाँ आठ है, कितना है आठ, तो यहाँ कितना बच जाएगा पाँच डी बच जाएगा। आठ में से तीन गया पाँच और सत्रह में से सात गए माइनस का कितना बच गया दस। तो यहाँ पर देखो डी बराबर की जो है माइनस दस बटा माइनस पाँच, माइनस से माइनस करके पाँच दूनी दस, तो डी का मान कितना आ गया है हमारे पास यहाँ पर दो आ गया। अब क्या करेंगे, डी का मान समीकरण डी का मान समीकरण एक में रखने पर, एक में रखने पर, एक हमारे पास क्या है, ए प्लस तीन डी है, तो तीन गुणा में डी का मान आया दो बराबर कितना है सात, तो तीन दूनी छः, ये इधर जाके घट जाएगा छः, तो ए का मान कितना आ गया हमारे पास, एक आ गया, ए हमारे पास आ गया एक। तो अब ए हमारे पास एक आ गया, तो हम इससे एस एन ज्ञात कर सकते हैं। तो एस एन ज्ञात करने के लिए क्या करना है, हमें सूत्र लगाना है, पदों का योग, एन पदों का योग ज्ञात करना है हमें। तो एन पदों के योग का सूत्र क्या होगा, एन बटा दो ब्रैकेट दो ए प्लस में n minus one into D, ये होगा। तो पद एन ही रखने हमें, एन बटा दो का दो रखेंगे, तो दो गुणा में इसका मान क्या भरेंगे, एक प्लस में एन का एन ही रखना है, और डी का मान अभी निकाला हमने कितना भरेंगे, दो, ठीक है। तो एस एन बराबर ये एन बटा दो, ब्रैकेट के अंदर वालों को हल करेंगे, दो एकम दो, दो किससे गुणा करेंगे प्लस दो एन, और इससे करेंगे माइनस दो एकम दो। अब ब्रैकेट के अंदर देखो एन बटा दो, यहाँ देखो ये जो है माइनस दो, ये प्लस के दो से यहाँ पर कट जाएगा, तो यहाँ अंदर क्या बच गया, ब्रैकेट के अंदर दो एन बाहर आ जाएगा तो गुणा में हो जाएगा, दो से दो कट गया तो क्या आ जाएगा एन स्क्वायर। तो एस एन कितना आ गया, एन का स्क्वायर आ गया। तो एन पदों का योग क्या हो गया, एन का स्क्वायर यानी एन का वर्ग। अब देखेंगे हम इसका दसवां सवाल, क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस हम कल करेंगे। तो प्यारे बच्चों, आज हमने किए इसके चार से लेकर के नौ तक सवाल। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आए होंगे। जो बच्चे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने साथियों को ज़रूर भेजें। धन्यवाद।